26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं जारखंड के छातरों के बीच विश्वस्निय संस्थान गोल स्टीम नितीश कुमार के अध्यक्षता में आज जदियू की राज्यकार कार्नी के एहम बैठक मुख्यमंत्री ले सकते हैं आज कई बड़े फैसले नमस्कार ने उस पनेशन देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ साक्षी जा पटना में आज जदियू की राज्यकार कार्नी की एहम बैठक होनी जा रही है जिसके अध्यक्षता खुद मुख्यमंत्री नितीश कुमार करेंगे और इस बैठक को लेकर अब सियासी गलियारों में चर्चा तेज हो चुकी है कि नितीश कुमार अब कौन से बड़े फैसले लेने जा रही है क्या है पूरी खबर आईए हम आपको बताएंगे इस वीडियो में प्रस्तावों पर चर्चा करना और जद्यू के रननीतियों को ट्य करना है पाटी ने 120 सीटों पर दावेदारी ठोकने की योजना बनाई है जो कि पिछले चुनाव के परिनाम को ध्यान में रखते हुए तैयार की गई है वैटक में राश्ट्री अध्यक्ष और मुख्यमंत्री निटीश कुमार, कारिकारी अध्यक्ष, संजे जास, सहीत, अन्य केंद्री मंत्री और पाटी के वरिष्ट नेता शामिल होंगे ये वैटक जद्यों के लिए एक महत्वपूर्ण अफसर है ताकि वो अपने संगठन को मजबूत कर सके और आगामी चुनाव के लिए अपनी रननीती को अंतिम रूप दे सके वैटक में महागठबंदन से संभावित चुनोतियों पर भी चर्चा होगी खासकर प्रशान किशो द्वारा नई राजनीतिक पाटी बनाने के बाद उत्पन स्थती पर इसके अलावा निताओं को वेभेने दिशान निरदेश दिये चाहेंगे ताकि वो मतदाताओं तक पहुँच बनाने और संगतनात्म के सर पर मजबूती लाने के लिए आवश्यक कदम उठा सके बता दे जेडियों की नई राज्यकार कारणी की लिस्ट हाल ही में जारी कर दी गई है राज्यकार कारणी मेरे पार्टी के राश्यकार कारणी की लिस्ट में शामिल है पतना में आज जदियों की राज्यकार कारणी की एहम बैठक होने वाली है और इस बैठक को आगामी 2025 की विदानसबा चुनाव को लेकर काफी एहम माना जा रहा है नितीश कुमार इस बैठक में कई बड़े फैसले भी ले सकती है साथी नितीश कुमार जो बिहार में नई पाठी प्रिशान किशोर की जन सुराज पाठी है इसको लेकर भी विदानसबा चुनाव में क्या कुछ परिशानी आ सकती है इस बैठक में चर्चा हो सकती है साथी 2025 के विदानसबा चुनाव के लिए क्या कुछ रन्नीती बनाए जाएगी इस पर भी बाचित कर सकती है देखे आज मुख्य मंत्री नितिश कुमार के अधियक्षिता में जदियो की राज जिकार कार्णी के एहम बैठक बुलाए गई हो और अस बैठक में कई बड़े फैसले लिए जा सकते हैं फिलाल के लिस्खवन बस्तना ही आप देखते रहें